नमस्कार स्वागत है आपका समाचार एक्सप्रेस में मैं आपके साथ नेहा वर्मा आज एक बड़ी खुश कर देने वाली खबर 36 गड़ से आ रही है पंजाब, उत्तर परदेश, मध्य परदेश, महराष, दिली हरियाना हिमाचिल परदेश के बाद आज 36 गड़ राजे में भी समाचार एक्सप्रेस ने दस्तक दे ली है अब आप लोगों को 36 गड़ में घटितोने वाली घटनाओ का भी ब्योरा मिल पाएगा क्योंकि आज से समाचार एक्सप्रेस 36 गड़ से भी आप तक खबर पहुँचाने के लिए खबरों की शुरुआत कर रहा है यह सब हमारे समाचार एक्सप्रेस से जुड़े लोगों के आशिरवाद और स्नेहे की बदोलत ही संभव हो पाया है आशा करते हैं कि आप सब कस नहीं इस तरह बरकरार रहेगा और फिर हम देश के बाकी राज्यों की तरफ भी बढ़ पाएंगे समाचार एक्सप्रेस के निदेशक अनिल लांबा और मुखे संपादक हरिश चावला ने 36 गड़ के स्टेट हैट प्रणे अगरवाल वो उनकी टीम को हार्दिक बधाई दी है और आशा विप की है कि उनकी टीम निस्पक्ष और बेबाग खबरों के जरिये 36 गड़ की जनता का दिल जीत लेगी आए सबसे पहले देखते हैं समाचार एक्सप्रेस के मुखे संपादक हरिश चावला ने क्या संदेश दिया नमस्कार इस वक्त आप देख रहे हैं समाचार एक्सप्रेस और मैं हूँ आपके साथ महक शर्मा बड़ी खुशी की बात है कि आच 36 गड़ में हमारे समाचार एक्सप्रेस का नया कारयाले का शुभारम हुआ है और हमारे हर्याना के मुखे कारयाले में आज बड़ी ही खुशी की बात है कि 36 गड़ में यूपी महराश और विभेन राज्यों के बाद आज 36 गड़ में इस कारयाले का शुभारम होने जा रहा है हमारे साथ है चीफ एडिटर फरीश शावला जी उनसे हम जाना चाहेंगे कि उन्हें कितनी खुशी की बात ये लगी और वो अपनी खुशी के सरह से व्यक्त करते हैं सबसे पहले तो मैं 36 गड़ के जो हमारे कारयले के हेड़ पर भारी हैं शिरी प्रणे अगरवाल जी और उनकी टीम के रिपोर्टर शिरी सुनील सोनी जी और अरजिंदर गड़ जी सबसे पहले तो मैं उन्हें मुबारक बात देता हूँ, बड़े दिल से मुबारक बात देता हूँ, आज बड़ी प्रसंता हो रही है कि समाचार एक्सप्रेक्स साथ आठ राज्यों के बाद अब 36 गड़ में अपने पाम पसारने जा रहा है और मैं अपनी 36 गड़ की टीम को बदाई देने के साथ साथ उनसे आग्रह भी करूँगा कि वो लोगों की अवाज हमारे चैनल समाचार एक्सप्रेक्स के माध्यम से पुर जोर से उठाएं, निश्पक्स तरीके से पत्रिकारता करें क्योंकि पत्रिकारता एक ऐसा चोता स्थम्भ है जह हर आदमी अपने माध्यम से अपनी बात रखता है और सरकार तक उनकी बात पहुंचती है और जो लोगों की जन समस्या होती है वो चैनल या रिपोर्टर के माध्यम से वो सरकार तक पहुंचती है और फिर उनका सरकार निरंकरन भी करती है तो मैं इस तरह की उमीद अपने 36 गड़ चैनल की रिपोर्टर टीम की तरफ से करूँगा और आशावान भी हूँ मुझे पता है कि प्रणेव अगरवाल जी जो हमारे स्टेट परफारी हैं अगरवाल साब आरों की टीम बड़े दिल से बड़ी तन्यमेता से और बड़ी महिनत से और इमानदारी और निस्पक्स तरीके से कारी करेगी और जनता के बीच पहुंचेगी और जनता में हमारे चैनल समचार एक्सपरक्स की छवी को तंदूस्त करेगी उन्हें अच्छी छवी बनाएगी हमने करेब पांच-छे मीने पहले हमने समचार एक्सपरक्स की कमान परधान संबादक के तोर पर मैंने यानि कि हरीश शावला जी और जो हमारे समचार एक्सप्रेक्स के निदेशक हैं शीरी नील लामबजी उन्होंने संबाली थी दोनोंने आज से करीब 5-6 मीने पहले इतना सोचा नहीं था कि 6 मीने तक 6 मीने में ही हम इतना बड़ा विस्तार कर जाएंगे और इतनी बड़ी टीम का गठन कर देंगे आज हर्याना ही नहीं बलकि उत्तराखंड, उत्तर परदेश, महाराष्ट, मध्ये परदेश, पंजाब, दिल्ली, हिमाचल और अन्यराजों में आज समचार एक्सप्रेक्स का जो पोटेबल जो चैनल है वो तेजी से फैलता जा रहा है हमने हमेशा निस पक्ष तरीके से ख़बर को दिखाने का प्रियास किया है, हमने कभी एक तरफा खबर नहीं चलाई और ऐसी संकीरन जो पत्तरिकारता होती है, जो आम तोर पे पत्तरिकारों को अब आदत हो गई है उसी हमने चलाने से या दिखाने से हमेशा गुरेज किया है, परहेज किया है और मैं 36 गड़ के, जो हमारे 36 गड़ की टीम है, मैं उनसे भी उमींद करता हूँ कि वह इस तरह की पत्तरिकारता से खुद को दूर रखेगी क्योंकि हमारा मुख्य मक्सद जनता के बीच हमारा यानि की समचार एक्सप्रक्ट का विश्वास कायम करना है हमने जनता के बीच भरोसा बनाना है, ताकि हम यानि की समचार एक्सप्रक्ट जनता की आवाज बन कर सरकार तक पहुँचे इसके लावा मैं उन लोगों का भी धन्यवाद करना चाहूंगा जो आज 36 गड़ कारले के शुबारम के दुरान हमारे कारले में आज उनका उद्गाटन करने पहुचे विधायक शिरीमान दिविंदर यादव जी उनका मैं दिल से भार करता हूं इसके लावा जो न्यू प्रेस कलब के भामना पांड़े जी है उनका भी हिर्दे से मैं धन्यवाद देता हूं उनको इसके लावा 36 गड़ के शत्री गड़ से श्रम जी भी जो पत्तरकार है कलियान संग टी सूरिया राव जी जो उसके स्तानी संबादक है उनको मैं मुबारक बात देने के साथ साथ उनका भी दिल से अभार पकरता हूं और याशा करता हूं कि जो लोग आज हमारे कारले का उद्गाटन करने अफसर पर पहुंचे या मौजूद थे वो हमेशा हमारी टीम के साथ जुड़े रहेंगे एक बार फिर से स्टेट हैड परभारी 36 गड़ के परणा अगरवाल जी को बहुत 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 बदाई उनकी टीम को और आप इसी तरह दिल से तरमेता से मेनत से करमटता से और निश्पक सरीके से जनता की वाज बलंद करते हैं हमारा आपके साथ सने सदा के लिए बना रहेगा आपका बुद बुद रन्यवार शुक्रिया ये थे हमारे साथ समाचार एक्सप्रेस के चीफ एडिटर हरीश शावला जी जिनोंने 36 गड़ के इस कार्याले के शुभारम में उन्हें धेर सारी शुभकाम नाए दी मैं कैमरामेन सन्नी चोधरी के साथ महक्षरमा अब आपको बताते हैं 36 गड़ राजे की शुरुवात के बारे में 36 गड़ दूर्ग भिलाई में समाचार एक्सप्रेस न्यूस चैनल कार्याले का उतगाटन आज विधायक वो महापोर देवेंदर यादव एवं न्यूस प्रेस कलब ऑफ भिलाई की अध्यक्ष भावना पांड़े के करकमलों से विधिवत किया गया इस अवसर पर बिड़ी निजामी परदेश अध्यक्स 36 गड़ श्रम जीवी पतरगार कल्यान संक्टी सूर्या राव स्थाने संपादक नई दुनिया इवो मीडिया जगत के अनेक प्रभूत प्रैसाथी गण उपस्थी थे विधायक व महापोर देविंदर यादव ने अपने संबोधन में समाचार एक्सप्रेस न्यूज चैनल को बढ़ाई देती हुए कहा कि यह बहुती कम समय में 36 गड़ के नागरिकों के बीच लोग प्रिये हो गया है वर्तमान काल में यदि संसार के किसी भी कोने में कोई भी घटना घटित हो तो उससे अगले दिन हमारे पास उसकी खबर आ जाती है ऐसा सिर्फ समाचार एक्सप्रेस के खारण ही संबव है आज के समय में बिना समाचार की बिना जीवन की कलपना करना भी काफी खटिन है और जरूरत के नुसार लोगों के एक से अधिक उदेशों की पूर्ति करता है नियू प्रेस कलब ओफ भिलाई की अध्यक्ष भावना पांडे ने कहा कि आज के समय में मीडिया बहुत ही प्रभावी और शक्तिशाली है और संसार की सभी खबरों वो सुचनाओं को एक साथ एक स्कान पर लोगों को पहुंचाता है इस अफसर पर प्रणे अगरवा स्टेट हैट चतिस गड़ एवं दूर्ग भिलाई रिपोर्टर राजेंदर गाड़े एवं सुनेल सोनी ने सभी अतितियों का पुश्प से स्वागत किया सुनी ने को राजेंदर गाड़े जी पर बढ़ाये करना चाहूंगा कि उन्हों ने आज एक बहुत अच्छे तरीके से इसकारे ने इतनी सुवारम भी किया और साथी साथ महीं हो तो कामनाा के बिढ़ना चाहने हैं और अपने चेनल के मद्धम से वो पक्षाएंगे और पाजनेताओं से उन्हों को निराकान चाहते हैं और उन तक भी पहुंचाएंगे जो सेतु का का होता है, चैनल का पब्लिक और अधिकारियों और नेताउं के विश्पस को आपको सक्षमता के साथ पूरी करेंगे, ऐसे भी शुक्तामना आपको देता होना है। तो हिंदी में ओवर्ड केलेक्शन के बाद केलेक्शन के लिएना के लिए है। समाचार एक्ष्प्रेस चत्रियर का घटल के मारी में भारत भिलाएना हुआ है। यह ख़बर मैं सुन करके मैं कुशलता हुई और मैं यहां आया। मैं इस समाचार एक्ष्प्रेस के जुड़े सभी इसे ही निवदर कर दुआ है। कि जो मेडिया है, जो अधास्तम के, सासन की योजनाओं को जनता तक देजाए। और जनता की समस्याओं को सासन तक देजाए। और इस काम में लदी का जुप्रेस को बहता है। इस तरह आप ग्याम करें। और जो अंति-पंति-प्रेटी विक्ति का उनका निराखरण हूँ। ऐसा मैं आसका हूँ। तो आप ग्याम करें। भाहि राजया जूँ। मैं आप सिर्फा के तरह से लुड़ा हूँ। राजया जी। आप भी प्रेस तुड़ी के पहले से और या निर्फ चैनल के मातर से आप आए हैं समाज़ के पीच में। मैं जाहूँगा कि इसके माधिम से भी बिलाई की जन समस्यां के साथ से कि समाज़ के पाइप छेतना हूँ। जाहत है कि राजयता का या सवच्चर समस्यां के साथ समस्यां के जाहें। कि इस तरह सभी मुद्ध की और पुरे चथिस गड़ी जो समस्या है उनको सामने रखे और निश्पक्ष रूप से कार करें कि आने वाले दिनों में इस समचार पत्र के मात्रम से यह है वाकाने का प्रयास करें कि सवचिता के साथ की समचार मत्रों के और निश्पक्ष का जो काट करना होता है उसको लोग देखें ये इस लोगों के पास एक जान रहे कि हमको समचार निखनी है ऐसा प्रयास करें कि लोग इसको देखने का समय निखाल करके इस समचार पत्र को देखें और निखें निख्ट्र स्ट्रीण करें चाहिए वीज़न देखने का बत्राइब गुष लोगो देखें में कमचार नख्रा मार्चना रहे हैं यह आड़ार में करें वह स्लेकलना करें बत्र शुनी शोली को डाराएब समाचार एक्सप्रेस के आप सारे समाचार को बित्कुल इंपार्शल में में रिजन करेंगी जैसे कि आपका सिस्टेम में और सुरिक वाला शुक्ता है समाचार एक्सप्रेस कब लाहिक कारून है कब गाटन हुआ आप लोग को बदाई रायुन गाड़े जी और आप लोग भी समाचार के छेत्रे में अच्छा कारी करेंगे और समाच को आयना दिखाएंगे जिस तरह से हमारे चौथे स्टम्ब का कार्य है कि हम समाच की बुराईयों को सामने लाएं और उनके समस्याओं के निदान भी करें और फिरी ऐसे यह पिच्छा है समाचार एक्स्प्रेस से कि वह किसी भी समाचार में दोनों पक्षों जाहे वह उपक्ष रहे चाह पक्ष दोनों पक्षों को समाइंत इस्थान देंगे और उनको एक अच्छे स्थर पर लेया कि उनकी समस्याओं का समाधान करेंगे और समाचार एक्सप्रेस अपने हूपर किसी भी तरह का एक तरफार लाच्छन ना लगने दे यह में उपित करते हैं समाचार एक्सप्रेस के कारेले की शुबारण में आज मुझे आने का अथर मिला और मुझे इस बात का भरोसा है कि मीडिया का जो कारेले मीडिया जैसे एक वह आले चलू लंबा हो जाएगा वह ज़्यादा है आपका ने चैनल शुरूब कять है निशित ग्रूप से हर आखरी रख्य वाज की आवाज भी इस चैनल में दिखाई जाएगी सरकार की अच्छा ही ही और पिड़ाई में दिखाई जाएगी क्यों मीडिया का मूछ रूप है लोगतंद्र का चौथा अस्तम है उससे कारे को आप लोग की निश्चित रूप से बहुत बैतरी से निभाएंगे और मैं सबको बहुत सारी शुब कामना है और बहुत सारी बताई दो समचार एक्सप्रेस निउस इस सुभारम के आसर पर मैं सभी संथा से जुड़े हुए लोगों को बहुत सारी शुब कामना है दोंगा निश्चित रूप से सरकार की खामिया और सरकार की अच्छाया सभी इस चैनल के माध्यम से प्रदेश का आखरी वैक्ति देख पाएगा और प्रदेश के आखरी वैक्ति की भी मूल बहुत आवशागता हूँ और उसकी समस्याओं को ये चैनल प्रात्मित्ता से दिखायगा ताकि लोकतंतर का चौथा इस्तम जो सरकार और जंता के पीच में समभात बनाने का मीडिया का मैं इसको भखू भी और अच्छे से निभापाएं। सबको बहुत आरी शुप का मैं। J.B.D. Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace, Rajgharana and the finest banquet hall, Jyoti Garden World-class catering, centrally air condition, lush green lawns, state-of-the-art lightning A perfect venue for wedding, launching and parties Rajgharana and Jyoti Garden by J.B.D. Banquets Enterprise ऐसे ही लेटेस कोबरे पाने के लिए बेल इकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइब, शेर और सब्सक्राइब करें हैंने वाण